कॉंग्रेसनेतार राहुल गादी ने पृधानमंत्री नरिन्द मोदी के खिलाब जम कर हमला बोला है मड़ेपूर हिंसा को लेकर योरोपी यूनियन की संसत में हुई चर्चा को लेकर उन्होंने पृधानमंत्री की चुपी पर सवाल खड़ा किया इसके साथ ही कॉंग्रेस नेता राहुल गाधी ने प्रधानमंत्री के फ्रांस दोरे पर भी निशाना साधा। उन्होंने प्रधानमंत्री को फ्रांस के नेशनल डे पर मुख्या अतिती बनाय जाने का कनेक्शन राफेल बील से बताया है। राहुल गादी ने ट्वीट कर लिखा है कि मड़िपूर जल गया यूरोपी यूनियन की संसद में भारत के आंतरिक मुद्दे पर चाचा हो गई लेकिन पृधान मंत्री चुप है उन्होंने आगे लिखा किस बीच राफेल ने उन्हें बैस्टिल डे का टिकट दिलवा दिय भारकार ने भारती नौसेना के लिए फ्रान्स में 26 नेवल राफेल फाइटर जेट खरीदने के फैसले की जानकारी दी इसके तहर भारती नेवी को फ्रांस की दसा एवियेशन से 26 नय एडवान्स राफेल फाइटर जेट हाजब होंगे जो खास तरपर नेवी की जरूरतो के हिसाब से डिजाइन होंगे भारत में इन लड़ाकों विवानों के सफल ट्रायल के बाद सरकार ने इन विवानों की खरीद पर आगे पढ़ने का फैसला किया है। में आरोप लगाया गया है कि अल्पसंक्यक समदाओं के प्रती आशाहिशूर्ता के चलते मरीपूर के हालात पैदा हुए। वहीं योरोपी संकी संसद में पारित किये गए एक प्रस्ताओं को भारत ने आप निवेशिक मानसिक्ता से प्रेरित करार देते हुए खारिच कर द कर दो